देखिए ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है देखिएगा। The value of two times of sine 12 degree minus sine 72 degree equal to. इस तरह के क्वेश्चंस भी जेईई मेंस में आपको हमेशा मिलेंगे। अब देखिए अगर इस क्वेश्चन को समझें हम तो ये क्वेश्चन दिखने में हमारे लिए सिंपल लगता है, पर कई छोटी छोटी चीजें ध्यान रखिएगा। पहले तो टू लिखा है तो sine 12 degree plus sine 12 degree minus sine 72 degree करा। अब ये हो गया sine 12 degree plus two sine C minus, ओ sorry sine C minus sine D लगाया। जब भी कोई फॉर्मूला लगाए एक बार साइड में लिख ले आप अपनी प्रैक्टिस के लिए, two cos C plus D by two cos C minus D by two. तो जब ऐड करेंगे तो ये जाएगा two cos forty two into sine minus का थर्टी। तो एक तरह से ये हो गया साइन ट्वेल्व माइनस, ये कैंसिल हो जाएगा, sine minus theta minus cos forty two. अब इसमें सी डी लगाने के लिए या तो दोनों को साइन बनाया, दोनों को कॉस, तो इसको साइन बना लीजिए चाहे तो। तो sine twelve minus sine forty eight, याद रखिए sine theta equal to cos ninety minus theta. अब आपने साइन सी डी लगाया तो two cos C plus D by two, तो two cos thirty degree into sine C minus D by two, तो एटीन डिग्री, पर माइनस का एटीन डिग्री। एक बात, अब कॉस थर्टी कितना होता है, minus sorry root three by two, और ये माइनस इसका लिख रहा था मैं, और ये हो गया root five minus one by four, ये टू से टू भी कैंसिल। तो एक तरह से जो आपका आंसर आया वो आया कितना, one minus root five into root three by four, one minus root five into root three by two, right. वैसे भी थोड़े लॉजिक से अगर आप इसके आंसर देते तो इसका आंसर निगेटिव होना था, पर सभी निगेटिव थे इसलिए ऑप्शन से इतनी हेल्प नहीं मिलती, तो आपको इसको मेथड से करना आना चाहिए था। नोट कर लीजिए।